भाई आज के रिव्यू की शुरुआत में मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं सीधी बात करूंगा, कोई बकवास नहीं करूंगा। मुझे नहीं पता कि बाकी रिव्यूअर्स क्या कर रहे हैं, बाकी लोग सोशल मीडिया पे क्या कह रहे हैं, किसकी साइड ले रहे हैं, लेकिन यहां पे मैं फेयर रहना चाहूंगा। और जी हां, आज वहां पे Bigg Boss Unfair खेला है। चलिए बात करते हैं आज के रिव्यू की। मैं हूं मंदार और आप देख रहे हैं act riders. भाई हर एक चीज डिटेल में बताता हूं। शुरुआत में हम जाते हैं भाई, नेहा की तरफ से वल्गर चीजें हो रही है, प्रतीक भी उनके, जब हम ऐसा कहते हैं ना कि गलत संगत में रह के हम गलत बनते हैं, उस तरीके से प्रतीक भी हो रहा है। इसका असर इनके वोटिंग पर भी पड़ रहा है। प्रतीक को कहीं ना कहीं वहां पे समझना चाहिए कि वो कैसा गलत जा रहा है, या फिर Bigg Boss ने इनको बताना चाहिए। जी हाँ, तो यहाँ पे वल्गर चीजें जो यहाँ पे नेहा से बार बार हो रही है, तो ये चीजें वहां पे शमिता आंटी, सॉरी शमिता जी को वहां पे नहीं दिखती है। और शमिता जी वहां पे इस तरीके से अपनी आंखें बंद करके, आईब्रोज ऊपर करके ये नहीं कहती कि शेम ऑन you यार, शेम ऑन you, इस तरीके से वो नहीं करती। वो किसको कहती है? मिलिंद को। मिलिंद को क्यों? क्योंकि मिलिंद ने नेहा को शब्द वहां पे बोले टास्क के दौरान। भाई शमिता जी, शमिता आंटी जी या कुछ है वो, शमिता शेट्टी, सॉरी आंटी आता है बाद में मेरे बार बार मुंह में, तो शमिता जी आपको ये नहीं दिखता कि नेहा उसको क्या क्या बातें बोल रही है, वो पूरी तरीके से इग्नोर कर रही है, क्योंकि नेहा जो है वो आपकी फ्रेंड है। और मिलिंद गाबा क्या हुआ, क्या हुआ फ्रेंड? अब भाई सीधे मैं यहां पे आता हूं कि इन लोगों ने वहां पे Bigg Boss ने बताया कि कल ये जो टास्क है ये रद्द हो चुका है। अब यहां पे जो है वोटिंग करेगी पब्लिक, और पब्लिक वोटिंग के लिए वहां पे चार जोड़ियां वहां पे रख दी थी। और मुझे हंसी आ गई क्योंकि Bigg Boss के अंदर कल आए थे ऋतिक रोशन और बोल रहे थे कि मां मैं जादू को बुलाऊंगा, मां जादू आएगा और जादू आएगा। और Bigg Boss ने वो बटन दबा दिए, टो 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 टो, और फिर जादू 2000 एलियंस को लेके आए और शमिता और राकेश को वहां पे वोट किए। जी हां, और फिर शमिता और राकेश वहां पे बच गए। मुझे यह समझ में नहीं आता, कल वोटिंग हुई और इन तीन जोड़ियों में से शमिता राकेश को सबसे ज्यादा वोटिंग हो गई और वो नॉमिनेशन से सेफ हो गए। जी हां, और आज वोटिंग हुई चार जोड़ियों में और उसमें शमिता और राकेश को सबसे कम वोट मिले और बाकी दो जोड़ियों को वहां पे सबसे ज्यादा वोट्स मिले, क्योंकि इनको कैप्टन बनाना था लोगों को। भाई कौन से लोग हैं मुझे पता नहीं चलता जो लाइव में वोट करते, जिनको घर से बाहर निकालने के लिए वहां पे राकेश नहीं चाहिए, राकेश शमिता घर के अंदर देखना चाहते ये लोग, लेकिन कैप्टन इनको नहीं बनाना चाहते, कैप्टन दूसरे दो जोड़ियों को बनाना चाहते। तो यहां पे साफ तौर पे Bigg Boss का ये जो गलत चीजें है, गलत डिसीजन है, अनफेयरनेस है, ये दिखता है। ये हुआ पहला अनफेयरनेस। जी हां, अब भाई दूसरी चीज पे बात करते हैं। अब यहां पे दो लोगों को सबसे ज्यादा वोट्स मिलते हैं, यानी कि मिलिंद और अक्षरा और साथ ही प्रतीक सेजपाल और नेहा भसीन, और इनके बीच में एक टास्क रखते हैं। अब भाई टास्क किस तरीके से रखना चाहिए आप Bigg Boss को? चलिए ये टास्क मैं समझता हूं कि अच्छा टास्क था, आपको पिरामिड बनाना है और एक एक बजर को घर वाले को आने आने के बाद वहां पे गिराना है। लेकिन इस टास्क को आपने जो अब तक की हिस्ट्री में आपने हर बार संचालक रखा है, इस बार आपने संचालक क्यों नहीं रखा? क्योंकि Bigg Boss को पता है कि मिलिंद अक्षरा को सिर्फ एक ही लड़की सपोर्ट करने वाली है, वो है दिव्या, जो करण जौहर के अपोजिट में बोलती है नहीं डरती, जो सलमान खान के अपोजिट में बोलती है नहीं डरती, मैं कलाकार हूं मुझे काम मिलेगा, मैं घंटा इनके खिलाफ, इनके इनकी चाटूंगी नहीं। जी हाँ, इस तरीके की ये लड़की है, बंदी है, बहुत स्ट्रांग है। तो भाई Bigg Boss को पता था सिर्फ ये एक ही बंदी है जो दूसरे साइड में, यानी कि मिलिंद अक्षरा के साइड में, बाकी पूरा घर वहां पे प्रतीक सहजपाल और नेहा के साइड में, तो आप सीधा विनर बना देते। अब यहां पे Bigg Boss ने क्या करना चाहिए था, एक वहां पे संचालक के तौर पे दिव्या एक साइड में और दूसरी साइड में वहां पे कोई भी लो, इनमें कोई भी लो इनमें से, और इन दोनों के सहमति पर वहां पे फैसला होना चाहिए था। लेकिन Bigg Boss ने क्या किया, अब एक हर एक बजर के राउंड का हम बात करेंगे। पहले बजर में वहां पे शमिता और मूस जाती है, भाई इनकी तगड़ी वहां पे थी, वन वर्सेस फोर या फाइव वहां पे थे, तो शमिता और मूस जाती है और अक्षरा और गाबा का पहले पिरामिड खिसक देती है। जी हाँ, और प्रतीक कहते हैं कि हमें किसी से पंगा नहीं लेना, हमें बहुत फेयर खेलना है, ऐसी वैसी चीजें। जी हाँ, क्योंकि ये जो ब्लॉक्स है इनके ब्लॉक्स उनकी तरफ फेंकती है, इस तरीके की चीजें वहां पे शमिता और मूस करने लगती है। उसके बाद ये घर के अंदर डिसाइड करते हैं, एक दूसरे के साथ बात करते कि चलो दूसरे राउंड में ना हम, क्योंकि चार राउंड है तो दूसरे राउंड में हम वहां पे दिव्या को भेजते ताकि दिव्या वहां पे प्रतीक का एक बार गिरा दे, फिर उसको कोई टेंशन है, उसके बाद हम उसको ब्लॉक करेंगे। जी हाँ, इस तरीके की स्ट्रेटेजी थी। फिर दूसरी बार वहां पे मूस और दिव्या आती है, मूस सिर्फ दिखावे के लिए झाड़ू मारती है ऊपर से, बाकी पूरा काम वहां पे दिव्या करती है, यानी कि प्रतीक अक्षरा का पिरामिड, प्रतीक नेहा का पिरामिड गिराना, इस तरीके की चीजें आप हमने देखी। तो दूसरा राउंड यहाँ पे खत्म हो गया और यहां पर भी बहुत दिक्कत में आई थी ये लोग। उसके बाद इनकी स्ट्रेटेजी क्या थी कि हम दिव्या को ब्लॉक करेंगे, तो यहां पे दिव्या को पूरी तरीके से रोकने की कोशिश हुई, यानी कि एक दिव्या सब पे भारी, एक दिव्या ने सबको हिला दिया घर के अंदर। ये चार पांच हो लोग होने के बावजूद उसको टक्कर नहीं दे पा रहे थे। ये है दिव्या की ताकत। ये Bigg Boss आप भी समझ लो, करण जौहर आप भी समझ लो, और बाकी जिसको समझना है समझ लो। जी हाँ, तो ये दिव्या की वहां पे घर के अंदर ताकत थी और बार बार हर एक चीज वहां पे घूम फिर के वहां पे दिव्या के पास आ रही थी। दिव्या आप बाहर नहीं आ सकते, दिव्या आप बोल नहीं सकते, दिव्या ये नहीं कर सकती, दिव्या वो नहीं कर सकती। फिर आता है भाई तीसरा बजर। तीसरा बजर में जाते हैं वहां पे शमिता और मूस फिर एक बार, और यहां पे वो ऑब्वियसली बात है वह अक्षरा और इसका जो है मिलिंद गाबा का डिस्ट्रॉय करते हैं। जी हाँ, और बाद में जिस तरीके से वो मूस और शमिता बोल रहे थे कि आपको लग जाएगा, आप बीच में मत खड़ी हो जाए, यानी इनको इस तरीके से तोड़ना था अक्षरा और मिलिंद गाबा का पिरामिड की, यहां का पिरामिड उड़ के वहां पे फ्लाई करके वहां पे प्रतीक के उस पर जाकर गिरे। भाई काम कीजिए ना, आप सब घर के बाहर आ जाइए, वो सब उठाइए और प्रतीक का एक बड़ा सा पिरामिड करे जो Bigg Boss के घर के बहुत ऊपर जाए, घर से बाहर जाए। जी हाँ, तो ये किस तरीके से फेयर गेम हुई मुझे बताइए। चलो ठीक है, अब मूस ने जिस तरीके से यहां पे प्रयास किया, क्या दूसरी साइड में प्रयास किया? नहीं, सिर्फ झाड़ू मार के निकल गई, तो क्यों दिखावा के लिए ये सब करना। अब इस पर ना, इस पर वीकेंड का वार में वहां पे कुछ नहीं होगा। जी हाँ, कुछ नहीं बोलेंगे करण जौहर, क्योंकि करण जौहर है नेपोटिज्म के पुतले। जी हाँ, अब भाई बात करते हैं नीचे, यानी कि चौथे राउंड की। चौथे राउंड को दिव्या को पता था कि मुझे अंदर आना ही आना है, तो भाई जैसे बजर बजा वो वहां पे भागते हुए आई, लेकिन भाई रोक लिया वहां पे प्रतीक सहजपाल ने। क्यों रोका, क्यों आप रोक रहे हो? मतलब आपका यहां पे कुछ हक नहीं दिया। जो जिस तरीके से प्रतीक सहजपाल आप रूल बता रहे हैं बार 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 कि आ, हम किसी को ये नहीं कर सकते, आप यहां पे आ नहीं सकती। अब बजर बजने के बाद, वो अलार्म के बाद वहां पे तो आ ही सकती है, तो दिव्या वहां पे सही थी, लेकिन भाई इन्होंने वहां पे रोका। दिव्या की जब बात चल रही होती है, दिव्या को रोकने के प्रयास होता है, तो ऐसे ही हवा से प्रतीक का पिरामिड पहले ही गिर जाता है। जी हाँ, तो ये इसको बोलते हैं हम ना कर्मा। ये था कर्मा इनका कि बजर बजने के बाद किसका पिरामिड सबसे पहले गिरा, तो वो था प्रतीक। यहीं पे प्रतीक हार गए थे क्योंकि उन्होंने ठीक तरीके से उसको एक पे एक वहां पे रखा नहीं था और इस वजह से हल्के सी हवा से भी वो वहां पे गिर गया। तो यहाँ पे सिंपली प्रतीक सेजपाल की टीम वहां पे हार गई थी क्योंकि बजर बजने के बाद सबसे पहले ये चीज हुई थी। उसके बाद फिर Bigg Boss कहते कि बजर बज गया, आपको आना पड़ेगा। फिर वहां पे निशांत और मूस भागते आते, फिर दिव्या भी आती है और निशांत मूस वहां पे गिराने की कोशिश करते हैं प्रतीक और सॉरी अक्षरा और मिलिंद गाबा का। फिर मिलिंद गाबा ने देखा कि जिस तरीके से दो लोग हमारे इस पर आए चढ़ के, दिव्या एक ऑलरेडी आ गई थी, तो फिर मिलिंद गाबा बहुत एंजाइटी उनको आ रही थी और वो गुस्से से जाके प्रतीक का भी गिरा देते। चलो ये हो गया टास्क, Bigg Boss ने अनाउंसमेंट कर दिया कि टास्क यहाँ पे खत्म हो गया है। अब भाई डिसीजन तो फेयर होना चाहिए था, तो डिसीजन में यहां पे Bigg Boss ने एक बड़ा Unfair चीज वहां पे कही। Bigg Boss ने कहा कि Bigg Boss आप सभी को बताना चाहते हैं कि ये जो टास्क हुआ इसमें आपको अब डिसीजन देना होगा, यानी कि दो जोड़ियां छोड़कर बाकी घर वालों को अब डिसीजन देना होगा और ये डिसीजन आपसी सहमति या फिर वहां पे बहुमत से होगा। भाई आज यहां पे कहा Bigg Boss जाग गए कि बहुमत अचानक अंदर आ गया। जी हां, यानी कि हर बार जिस तरीके से फैसले होते हैं वो सिर्फ आपसी सहमति से होते हैं और Bigg Boss को पता है कि दिव्या अग्रवाल घंटा भी इनको वहां पे आपसी सहमति में सहमत नहीं होगी और Bigg Boss ने यहां पे बड़ी गेम खेल दी क्योंकि Bigg Boss यहां पे पूरा वोटिंग के साथ प्रतीक सेजपाल और नेहा को कैप्टन बनाना चाहते थे। तो मुझे ये Bigg Boss को कहना है कि अगर आपको इनको कैप्टन ही बनाना है तो भाई सीधे बना लेते, क्यों बहुमत लेते या फिर वोटिंग कर लेते। वोटिंग में पता है भाई मिलिंद और अक्षरा जो है वो वहां पे टॉप पे आने वाले, तो आप ये तो कर ही नहीं सकते क्योंकि हम जो है आपकी पोल खोल करने के लिए। तो ये सारी चीजें Bigg Boss को पता थी, इसलिए इस तरीके का एक घटिया टास्क रखा, घटिया संचालन घर वालों को करने के लिए कहा और घटिया तरीके से बहुमत लिया। और फिर तो वहां पे क्या हुआ, प्रतीक सेजपाल और जो है नेहा भसीन वहां पे जीत गई। जी हाँ, तो ये पूरा अनफेयरनेस था। उसके बाद मिलिंद वहां पे बहुत एंजाइटी हुआ, उसको बहुत गुस्सा आया, अपनी बैग भर के बाहर जाके बैठा वहां पे। और उसके बाद हमने देखा कि आ, मिलिंद कह रहा था कि इनका बाप भी मुझे घर से बाहर भेजेगा। और आ, मिलिंद को यहाँ पे शमिता शेट्टी कह रही थी कि you will lose your money, all your money. तो यहाँ पे मिलिंद की एक बात बहुत अच्छी लगी जिसने कहा कि मैं सेल्फ रिस्पेक्ट कमाया है मैंने और मेरा सेल्फ रिस्पेक्ट किसी भी पैसे से ज्यादा बड़ा है। जी हाँ, ये लाइन मुझे बहुत अच्छी लगी। और मिलिंद तुझे फाइट करना चाहिए, घर से बाहर नहीं भागना चाहिए। हमें भी देखना है भाई कि कितना वहां पे Unfair खेल रही है Bigg Boss, कितना Unfair खेल रही है कंटेस्टेंट, और कितने इनके दो चमचे यानी कि शमिता और वो राकेश, कितना वहां पे Unfair चीजें चल रही है। जी हाँ, हमें भी देखना है भाई ये। और आने दो ना एक बार भाई, सामने के सामने करेंगे, यहाँ पे वोटिंग में डाल दो वहां पे शमिता और जो शमिता आंटी और वो जो क्या सॉरी शमिता जी और वो क्या है उसका नाम राकेश, इनको वहां पे वोटिंग में डाल दो। क्यों डर गए Bigg Boss आप और क्यों उनको वोटिंग से सेव किया? वो एलियंस के वोट क्यों लिए आपने? क्यों ऋतिक रोशन को वहां पे दिक्कत दी टोनो बजाने की? तो ये सारी चीजें वहां पे आज के एपिसोड में हुई और एंड हुआ आज के एपिसोड यहाँ पे। उसके बाद बहुत ज्यादा गुस्सा थी वहां पे दिव्या, और दिव्या बहुत ज्यादा गुस्सा थी नेहा पे, दिव्या बहुत ज्यादा गुस्सा थी वहां पे शमिता शेट्टी पे। शेट्टी पे। तो ये सारी चीज़ें आज के एपिसोड में थी। भाई मैंने सीधा आपको बता दिया है कि Bigg Boss Unfair खेल रहा है और दिव्या धूम मचा रही है, अपना तहलका मचा रही है, अपना एक्सपीरियंस जो है वो हाई लेवल पे लेके गई है। कहीं पर भी मुझे नहीं लगता कि दिव्या यहाँ पे खराब खेली या फिर बायस्ड खेली या फिर हम ऐसा कह सकते हैं कि गलत खेली। जी हाँ, अगर आपको लगता है कि इस चीज़ पे वहां पे दिव्या ने चीटिंग करने का प्रयास किया, बताइए मुझे चीटिंग किसने की, बताइए मुझे। तो भाई इस तरीके से आप टास्क जीतकर अगर कैप्टन बना रहे हो तो भाई आपको अंदर से समझ में आ रहा होगा कि हम भाई जीत नहीं रही है। जी हाँ, यानी तीन लोग हम पे बहुत ज़्यादा भारी पड़ रहे हैं और इसकी दिक्कत इनको होगी। अब वीकेंड के बारे में इन्हीं की क्लास लगेगी, मज़ा तो आएगा, लेकिन पोल खोल करने के लिए आपका act riders यानी कि मंदार ज़रूर है। जी हाँ, तो सब्सक्राइब करके रखिए, आपको हर एक अपडेट आप मैं ज़रूर दूंगा। और act riders जो मराठी चैनल मैंने शुरू किया है वो मराठी Bigg Boss सीजन थ्री के लिए। जी हाँ, अगर आपको मराठी में अपडेट चाहिए, मराठी कम्युनिटी बिल्ड करने के लिए मैंने दूसरा चैनल बनाया, उसकी लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जाइए वहां पर भी फॉलो कीजिए, यहाँ पे सब्सक्राइब करें, ट्विटर पर फॉलो करें, मज़े करेंगे। और आपके जो भी विचार है इस एपिसोड के बारे में कमेंट सेक्शन आप ही का है। जी हाँ, मुझे कौन सही कौन गलत ये मुझे पता नहीं, लेकिन जैसे मुझे लगा ये मैंने आज के एपिसोड में बोल दिया। जी हाँ, कमेंट सेक्शन में आपके जो विचार है वो प्रकट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करें और देखते रहिए आपका फेवरेट चैनल act riders. धन्यवाद।